Hello everyone, this is Renu Agarwal here. आज का टॉपिक हमारा है passive voice, जिसमें हम करने वाले हैं wh word family. ठीक है, इसमें आज हम क्वेश्चन करेंगे जो होंगे हमारे डबल ऑब्जेक्ट वाले। ठीक है, कि किस तरह से डबल ऑब्जेक्ट के क्वेश्चन जो हैं वो wh वर्ड से भी और सिंपल क्वेश्चन भी हम एक दो इसमें करेंगे। तो देखिए, फर्स्ट स्लाइड में हम इसका थोड़ा बेसिक करेंगे सो that आपको आगे प्रॉब्लम नहीं आए। देखो, ट्रांजिटिव वर्ब्स के पास ऑब्जेक्ट रहता है, ठीक है, और जिनके ऑब्जेक्ट होते हैं उन्हीं की हम जो है वो passive voice भी बना सकते हैं। ये हमारा है एक सब्जेक्ट। कुछ बेसिक हमें पता होना चाहिए कि एक्टिव से जब हम पैसिव में जाते हैं तो टेंस चेंज नहीं करना है। ठीक है, हमें क्या यूज़ करनी है, हेल्पिंग वर्ब यूज़ करनी है। हेल्पिंग वर्ब के रूप में हमारे पास बी की फॉर्म्स होनी चाहिए। बी की फॉर्म्स में एक बी खुद होती है, एक होती है इज एम आर, ठीक है, जो कि प्रेजेंट की होती है, वॉज वर जो होती है वो पास्ट की होती है, बीइंग जो होती है वो कंटिन्यूस की होती है और बीइंग जो होती है वो परफेक्ट की होती है। ठीक है, एक हमें इनके सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना होता है। सब्जेक्ट जब जाएगा ऑब्जेक्ट की जगह तो ऑब्जेक्टिव केस में जाएगा। ठीक है, तो आई का हमारा जो हो जाता है वो हो जाता है बाय मी, वी का अस, ठीक है, और यू का यू ही रहता है, चेंज नहीं होता, ये दोनों ही सेम रहते हैं, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव केस। और उसके बाद ही का हिम, she का हर, इट का इट रहता है और दे का देम हो जाता है। और उसके बाद है नेम, नेम नेम ही रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं आता है। ये तो हो गए हमारे चेंजेस जो हमें करने हैं। अब हमारे पास यहाँ दी हुई है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है तो हमें प्रेजेंट चूज करना है, ठीक है, इज एम आर में से चूज करना है। तो यहाँ पे हमें अब passive voice बनाते समय क्या करना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना है। अब हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो passive voice का सब्जेक्ट बनेगा तो हमारे पास आ जाएगा द चिल्ड्रन। अब हमें हेल्पिंग वर्ब चिल्ड्रन के अकॉर्डिंग लगानी है, ठीक है, तो चिल्ड्रन के अकॉर्डिंग आर आ जाएगी, द चिल्ड्रन आर। अब हमें पता होनी चाहिए वर्ब की फॉर्म्स, तो टीच टॉट टॉट होती है, द चिल्ड्रन आर टॉट, ठीक है। अब हमें एक प्रीपोजिशन बाय लगाना है और शी को हर कर देना है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस करना है ना, शी हर हो गया, the children are taught by her, ठीक है, ये हमारा एक सिंपल सेंटेंस था। अब नेक्स्ट देखिए कि इसी सेंटेंस को अगर मैंने दोबारा एक बार यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है, अब मुझे इसका interrogative sentences बनाना है तो ये बनेगा इसका, है ना, क्या हो जाएगा, डज हो जाएगा, क्योंकि डज she के साथ डज आता है, लेकिन जब हम डज लगा देते हैं तो यहाँ पे बेस फॉर्म हो जाती है, तो ये सेंटेंस बनता है। इसे passive voice में चेंज करना है तो इसको passive voice में चेंज कर दीजिए, इसको आप ले आइए, आ, इन इसको आप क्या कर लीजिए, इसको आप इंटरोगेटिव में चेंज कर लीजिए, है ना, तो यहाँ पे आर आ जाएगा, देखो, जब हमारे पास do does रहता है तो हम क्या लगा देते हैं, हम इज एम आर लगा देते हैं। और जब हमारे पास डिड रहता है तो हम उसे वॉज वर में चेंज कर देते हैं। और ये जो है वो क्या है, वो हेल्पिंग वर्ब है, क्योंकि ये मेन वर्ब का काम भी करती है, बट अभी हम हेल्पिंग वर्ब की बात कर रहे हैं कि इसे चेंज कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, सब्जेक्ट लेकर आना है द चिल्ड्रन। आर हम पहले ले आए थे ना, अब हमें यहाँ पे टॉट कर देना है बाय हर, ठीक है। देखो क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क, हमने इसको चेंज नहीं किया है। ये अफर्मेटिव था अफर्मेटिव बनाया, इंटरोगेटिव था इंटरोगेटिव बनाया। और interrogative sentences में दो तरह के होते हैं, एक होता है wh वर्ड और एक होता है येस नो टाइप। जो येस नो टाइप क्वेश्चन था वो ये है, ठीक है। और जब हम wh वर्ड बनाएंगे तो wh वर्ड इसी येस नो टाइप वाले क्वेश्चन के आगे लग जाएगा, तो सेंटेंस क्या बन जाएगा देखिएगा। अब क्वेश्चन हमारा बन रहा है, इसको मैंने इंटरोगेटिव बनाया, इसको बनाया तो मैंने इसके आगे वाई लगा दिया, ठीक है, बाकी तो सेम है। अब वही तो सेम इसके साथ करना है, इसके आगे वाई लगा दीजिए, तो क्या सेंटेंस बन जाएगा, वाई आर द चिल्ड्रन, ठीक है, टॉट बाय हर, ठीक है, सेम बन गया। अब अभी तक हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट था, ठीक है, द चिल्ड्रन हमारा ऑब्जेक्ट था, क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट के बारे में अभी सीखना था, तो अभी हम, अब हम करेंगे कि जो ट्रांजिटिव वर्ब डबल ऑब्जेक्ट रखती है, इन ट्रांजिटिव वर्ब्स के साथ डबल ऑब्जेक्ट है। डबल ऑब्जेक्ट का मतलब होता है एक इसके पास आ, जो है वो रहेगा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, एक रहेगा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का कैसे पता लगता है, जब आप क्वेश्चन करते हैं व्हाट से। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का कैसे पता लगता है, जब आप क्वेश्चन करते हैं होम से, ठीक है। तो ये दो ऑब्जेक्ट हो गए। जब दो ऑब्जेक्ट होते हैं तो दोनों ऑब्जेक्ट में से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यूज करके जो है वो passive voice बना सकते हैं। तो देखिए एक सेंटेंस है हमारे पास, मिस्टर शर्मा, ये हमारा सब्जेक्ट है, ये क्या है सब्जेक्ट, ये है वर्ब। अब ये दो जो हैं वो हमारे क्या है, ऑब्जेक्ट हैं। ये हमारा है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। किससे क्वेश्चन किया मैंने, होम से, कि किसे पढ़ाते हैं और क्या पढ़ाते हैं, english. तो ये हमारा हो गया डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। इसी क्वेश्चन को, इसी सेंटेंस को अगर हम दूसरे तरीके से लिखना चाहें तो वो ऐसे लिखा जाएगा, मिस्टर शर्मा टीचेस इसको मुझे पहले लाना है तो मैं लिखूंगी english. अब जब हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में लाते हैं तो इसे आपको किसी न किसी प्रेपोजिशन से जोड़ना होता है, तो इसके लिए मोस्टली जो है प्रेपोजिशन टू और फॉर लगता है, तो यहाँ पे हो जाएगा टू मी। ठीक है, अब इन्हें हमें बनाना है passive voice में। ये दोनों ही active voice है। Passive voice में बनाना है तो हम दो तरीके से इसे बना सकते हैं। हम पहले क्या करेंगे, हम english से बना लेते हैं। english को हम पहले ले आते हैं, english, english के साथ इज़ लगाएंगे। क्यों? क्योंकि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इज़ हमारा यूज़ होगा। english जो है सिंगुलर है, इज़ आएगा, तो english is, और इज़ लगाते ही बी की फॉर्म है ना, डायरेक्टली आप क्या कर दीजिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा दीजिए, is taught. अब मुझे ऑब्जेक्ट दूसरा चाहिए तो मुझे किस में लगाना है, टू के साथ लगाना है, to me, taught to me by Mister Sharma. अब दूसरा तरीका भी इसका यूज़ कर लेते हैं। और अब मुझे english की जगह पे क्या करना है, मी को लाना है। तो मी क्या है, सब्जेक्टिव केस नहीं है, ऑब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव है तो सब्जेक्टिव बना दीजिए। तो क्या बनेगा, आई। आई के साथ इस तो नहीं आएगा ना, क्या लगाएं, आई के साथ एम लगा दीजिए। ठीक है, अब टॉट की जगह पे तो टॉट ही लगाना है, I am taught. To me क्यों लगाया था, टू तो मी के लगाया, मी के लिए लगाया था। अब इसे पूरे को हटा देना है, इसकी जगह पे ये ऑब्जेक्ट लेकर आना है, तो लगा दीजिए English. I am taught English by Mister Sharma. तो I hope ये भी समझ में आ गया होगा आपको। अब मुझे कहना है कि मैं इसको interrogative sentence बनाना चाहती हूँ। अब interrogative sentence हमने कैसे बनाया, आप यहाँ पे देखो कि यहाँ ये जो सब्जेक्ट था, इस सब्जेक्ट की जगह पर अब हमने हु रख दिया, तो ये हु सब्जेक्टिव केस होता है। इसका ऑब्जेक्टिव केस बनाएंगे तो बाय होम होता है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस होम होता है। अब हमें क्योंकि बाय प्रीपोजिशन लगाना है तो बाय होम हो जाएगा। ठीक है, हु जो होता है वो सब्जेक्टिव और होम जो होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है, लेकिन क्योंकि हमें बाय लगाना है तो बाय होम हो गया। तो हु को हमेशा किस में चेंज करना है, बाय होम में। एक क्वेश्चन बच्चों का अक्सर आता है कि मैम ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट जो होता है वो हमेशा लास्ट में जाता है ऑब्जेक्ट बनकर, लेकिन ये जैसा कि स्ट्रक्चर जो है वो है interrogative sentence की, और हमें interrogative sentence को इंटरोगेटिव ही बनाना है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, बाय होम को यहीं रखना पड़ेगा। ठीक है, बाय होम हो गया। अब हम दोनों तरीके से फिर से बना सकते हैं जैसा ऊपर बनाया था। तो पहले english से बना लेते हैं, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब साथ ही चाहिए हमें, क्वेश्चन बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब तो wh वर्ड के साथ रहेगी। तो बाय होम इज, क्या किया हमने, इन्वर्जन कर दिया, english से पहले इसको ला दिया, तो बाय होम इज english आगे क्या आ जाएगा, टॉट, ठीक है। अब यहाँ पे यू है, मी की जगह आपने, आप कहोगे कि मैम आपने मी की जगह यू क्यों कर दिया, क्वेश्चन करके दे, देखिए कि क्वेश्चन किससे किया जाएगा। अगर मैं कहूँगी हु टीचेज मी english, तो मुझे तो पता है ना कि मुझे english कौन पढ़ाता है, क्वेश्चन तो यू से करोगे तो हो जाएगा हु टीचेज यू english. और यहाँ पे मैंने कहा मिस्टर शर्मा टीचेज, अगर मैं कह दूँ यहाँ पे यू क्यों नहीं करा, तो यू को तो खुद पता ही है ना, आप उसको यू को कैसे बता रहे हो कि mister Sharma teaches you English, कि तुम्हें मिस्टर शर्मा english पढ़ाते हैं, तो उसको पता है भाई english कौन पढ़ाता है मुझे। तो इसलिए हम क्वेश्चन किससे कर रहे हैं, यू से कर रहे हैं। अब हमें यहाँ पे यू रखना है, by whom is English taught to you हो जाएगा, जैसा कि टू मी था, टू यू, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। अब ये जो बाय मिस्टर शर्मा था, बाय होम में चेंज हो गया यहाँ पे, क्योंकि वो तो उसी के लिए आया था, बाकी वैसा का वैसा ही है, ये इन्वर्जन कर दिया, इज english हो गया, टॉट, और टू मी की जगह क्योंकि क्वेश्चन में हमारे पास यू है तो टू यू, ठीक है। दूसरा और तरीका देखिए क्या रहेगा, बाय होम सेम रहेगा, और अब की बार हम यू को ला रहे हैं बाहर। अब हमारा क्या है, यू है, जैसा कि आई के साथ चेंज हुआ था ना एम, उसी तरह यू के साथ भी तो चेंज होगा, यू के साथ आर आ जाएगा, बाय होम आर यू, फिर टॉट हो जाएगा। अब दूसरा ऑब्जेक्ट था English, by whom are you taught English, ठीक है। एक और तरीका इसका रहता है वो ये है, ये है तो डबल ऑब्जेक्ट, अगर डबल ना हो तब भी आप वो तरीका उसमें कर सकते हैं कि बाय होम की जगह आप हु यूज कर सकते हैं। जब आप यहाँ पे हु लगाते हैं तो क्या करेंगे, बाय होम हट गया, ठीक है, आपने ये लगा दिया who, who are you taught English by, ठीक है, who is English taught to you, फिर बाय, बाय लगा के छोड़ दीजिए लास्ट में, ठीक है, बस बाकी बाय होम की जगह हु कर लीजिए। क्लियर है ये? चलो नेक्स्ट सेंटेंस और देख लेते हैं। अब हमने क्या किया, उसका टेंस चेंज कर दिया, हमने यहाँ पे वॉज टीचिंग कर दिया, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट अभी भी हमारे पास दो हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन हमने बना दिया, who was teaching him English, mister Sharma हटा दिया। तो अब हमने यहाँ पे ये सिंपल सेंटेंस है हमारा, और ये हमारा सेंटेंस है कॉन्टिन्यूस का। कॉन्टिन्यूस होगा तो बीइंग लगाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, तो कंटिन्यूस दिखाने के लिए टेंस चेंज नहीं करना है, कंटिन्यू दिखाने के लिए बीइंग कर दिया और Passive voice बनाने के लिए वर्ब। तो ठीक है, पहले हम इसे english से बना लेते हैं। English वॉज है तो वॉज रहेगा, टेंस चेंज नहीं होगा, english के साथ वॉज ही आएगा। english वॉज, अब बीइंग करना पड़ेगा, बीइंग, ठीक है, वर्ब की third form. English was being taught, किसको पढ़ाई जा रही है? To him by mister Sharma. ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लो, who was teaching him English. हमने यहाँ से मिस्टर शर्मा को हटा दिया, यानी सब्जेक्ट को ही हटा दिया। सब्जेक्ट हटा दिया तो ऑब्जेक्टिव के बाय होम में यहीं चेंज हो जाएगा, बाय होम, और वॉज ही रखना है या वर रखना है वो कौन बताएगा? वो हमें ये बताएगा कि सब्जेक्ट बाहर क्या आ रहा है, english बाहर आ रहा है, तो बाय होम वॉज english वही आ जाएगा सेम, इन्वर्जन कर दिया, वॉज english हो गया, ठीक है, और बाकी सेम लिख और question mark, by mister Sharma नहीं लिखना है। दूसरा तरीका क्या कर सकते थे, हिम को ही बनाते तो ही वॉज बीइंग टॉट, अब यहाँ पे टू हिम को हटा दीजिए, english रख दीजिए, बाय मिस्टर शर्मा। अब इस नेक्स्ट सेंटेंस को आप खुद बनाइएगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं, the king gave the commander a reward. यहाँ पे हमारे पास क्या है, कमांडर और ये अ रिवॉर्ड, ये दोनों ही ऑब्जेक्ट है। अब कैसे पता चलेगा कि कौन सा ऑब्जेक्ट जो है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और कौन सा जो इनडायरेक्ट है? देखो किंग ने किसे दिया, होम, और क्या दिया, ठीक है, व्हाट। अब ये क्या है, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया और ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, पता लग रहा है ना हमें, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। और वैसे भी अगर आप इसको पहले लिखते हैं तब तो आप बिना टू के लिख रहे हैं, या एक फॉर प्रपोजिशन आती है अकॉर्डिंगली लग जाती है, और इसको अगर आप पहले लिख रहे होते इसको बाद में तो इसको टू से कनेक्ट करना पड़ता, ठीक है। तो अब हमें यहाँ और रिवॉर्ड हमने ले लिया है। अब हमें वर्ब देखनी है, वर्ब है we to, we to है तो वॉज वर लगा दीजिए, तो और रिवॉर्ड वॉज, वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है गिवन, गिव की give gave given. A reward was given, किसको दिया गया, टू द कमांडर, और किसके द्वारा, the king, by the king, ठीक है। चलो इसको अब हम who gave the commander a reward, अब इसका आप चेंज करके बनाइएगा कि कमांडर अगर मुझे पहले लिखना होता तो मैं कैसे बनाती इस सेंटेंस को, तो आप कमेंट सेक्शन में बना दीजिएगा। Who gave the commander a reward, अब हु से क्वेश्चन हो गया, हु किसकी जगह पर आ गया है, द किंग की जगह पर, ठीक है। हु को चेंज किसमें करना है, बाय होम में, बाय होम, ठीक है। अब क्या करना है, बाय होम वॉज इन्वर्जन करना है ना इसका, तो वॉज पहले ले आएंगे और रिवॉर्ड बाद में। By whom was a reward given to the commander. तो क्या हमें उसके बाद किंग लिखना है? नहीं लिखना, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में किंग नहीं है। हमें बाय होम इसमें चेंज कर दिया, we to हम थी तो वॉज लगा दिया, ठीक है, और रिवॉर्ड बाहर ले आए, तो उसके बाद थर्ड फॉर्म लगानी थी, कमांडर को टू से जो कनेक्ट करना था और टू द कमांडर हो जाता। अगर अब हमें इसे दूसरा बनाना है तो हम क्या करेंगे, रिवॉर्ड की जगह लिखेंगे the commander. By whom was the commander given a reward, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं। He was giving alms to the poor. Alms का मतलब क्या होता है? आर्म्स का मतलब होता है जो आप फूड क्लॉथ्स वगैरह पुअर को देते हैं। अब देखो पुअर भी जो है वो प्लूरल है, आर्म्स भी जो है वो प्लूरल है, वो अब हमें प्लूरल ही लगानी है, लेकिन यहाँ ही के अकॉर्डिंग जो है वो सिंगुलर लगी है। हम टेंस चेंज नहीं करेंगे, हम वॉज और वर में से सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट को जरूर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब हमें हम यहाँ से ले लेते हैं पहले आर्म्स, वर आ जाएगा क्योंकि प्लूरल है ये, वर आईएनजी फॉर्म है तो बीइंग लगाने पड़ेगा। यहीं पे आप इसको पहले सेट कर लीजिए कि ये लगाना है, ठीक है। अक्सर बच्चे बीइंग भूल जाते हैं। आर्म्स वर बीइंग और गिविंग का क्या हो जाएगा, गिवन, किसको, टू द पुअर और बाय हिम। अगर मुझे इसको पुअर को पहले लेकर आना है तो एम्स की जगह पर, आर्म्स की जगह पर मैंने लिख दिया द पुअर, और वर का वर रहेगा बीइंग गिवन। अब टू नहीं लगाना है, the poor were being given क्या, आर्म्स बाय हिम, ठीक है। ये डबल ऑब्जेक्ट का था। अब मैंने इसका एक क्वेश्चन बनाया व्हेन से। व्हेन को व्हेन ही रखना है, हु को हमने चेंज किया था, इसमें हमने कब पूछा, हालांकि इसमें नहीं दे रखा है कब, ये कब से क्वेश्चन तब भी बन सकता था अगर मैंने यहाँ लिखा होता he was giving alms to the poor in the morning, अगर यहाँ इन द मॉर्निंग भी दिया होता, ठीक है, तब ये क्वेश्चन व्हेन से बन जाता। लेकिन क्योंकि मैंने इसको क्वेश्चन ही अलग बना दिया है कि when was he giving alms to the poor, तो ये वैसे गलत नहीं है, बट अगर आपको कहा जाए कि इसका क्वेश्चन बनाइए, ये सेंटेंस देकर इंटरोगेटिव बनाइए, तब आप व्हेन से नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ गिवन ही नहीं है कि कब दे रहा था। तो when was he giving alms to the poor, अब हमें व्हेन को व्हेन की जगह पर रखना है, इसका इन्वर्जन कर देना है। तो when were the poor बीइंग हो जाएगा बीइंग की जगह, और गिवन आर्म्स बाय हिम और क्वेश्चन मार्क। दूसरा तरीका इसका क्या है, यहाँ पुअर की जगह पे क्या लिख दीजिए, आर्म्स पहले बना दीजिए, बाय when वर तो वैसे ही रहेगा, और इसे यहाँ रख दीजिए, फिर बीइंग एज इट इज़ रहेगा, गिवन एज इट इज़ रहेगा, इसकी जगह पर द पुअर कर दीजिएगा और बाय हिम की जगह बाय होम। तो हमने क्या चेंज किया, बस सिर्फ यही तो चेंज किया, ठीक है। तो when were the alms being given, एक और चीज़ हमें यहाँ पे लगानी है ना, टू द पुअर, ठीक है, किसको, किसको, टू द पुअर, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है, टू द पुअर आ जाएगा। तो ये दोनों सेंटेंसेस आपके क्लियर हो गए होंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you for watching.